ऑफ यू पिछले वीडियो में हमने पैरेललोग्राम के बारे में पढ़ा था और चीज़ों को देखा था, ठीक है? तो पैरेललोग्राम के सारे थ्योरम्स हमने पढ़े थे। तो कुछ एक चीज़ और है जो कि इसमें ज़रूरी है quadrilateral में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसको आज हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है? उसके बाद फिर हम लोग टाइप्स ऑफ पैरेललोग्राम भी करेंगे और उसके जो थ्योरम्स हैं वो भी करेंगे, ठीक है? तो आज हम लोग सबसे पहले आते हैं Midpoint theorem पे। तो Midpoint theorem है क्या? तो Midpoint theorem कहता है कि the line segment in a triangle joining the mid point of two sides of the triangle is said to be parallel to its third side and is also half of the length of the third side. इसका क्या मतलब हुआ कि वह लाइन सेगमेंट जो कि दो, दो ला, दो लाइंस, ट्रायंगल के दो लाइंस, किसी भी दो लाइंस के मिड पॉइंट से मिल करके बना हुआ है, ठीक है? और बोला कि वो जो लाइन सेगमेंट होगा वो पैरेलल होगा किसके, तीसरे साइड के। और एक चीज़ और बोली उसने कि वो लाइन सेगमेंट जो होगा वो तीसरे साइड का आधा भी होगा, ठीक। तो अब जरा देखो कि यहाँ फिगर में एक ट्रायंगल है एबीसी। इस ट्रायंगल एबीसी में दिया हुआ है ई और डी। ये डी और ई क्या है, मिड पॉइंट है। किसका? ई किसका है, एसी साइड का, और डी किसका है, ए बी साइड का मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट का क्या मतलब होता है कि साइड को वो टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, यानी ए डी बराबर क्या है, ए बी, ए ई बराबर क्या है, ए सी, है ना, ठीक। तो यहाँ पे बोल रहा है कि क्या हम लोग को प्रूव करना है कि D is parallel to the side B C. D prove करना है कि पैरेलल है किसके, साइड बी सी के, बी सी साइड के पैरेलल है, ओके। और ये भी प्रूव करना है कि डी जो है one by two B C है, यानी कि बी सी का क्या है, ये हाफ है, ओके। इस चीज़ को अब हम लोग को प्रूव करना है। तो प्रूव करने के लिए हम कुछ कंस्ट्रक्शन करेंगे, तो देखते हैं कि क्या कंस्ट्रक्शन करते हैं हम लोग, ठीक है। उस प्रूफ करने से पहले एक चीज़ और देख लेना, छोटी सी इंफॉर्मेशन है जिसको मैं बता दूं कि जैसे कि अगर मान लो कि ये लाइन जो पी क्यू है ये पैरेलल है किसके, ए बी के, ओके, ये दिया हुआ है मान लो, और इसी पी पॉइंट पे कोई पी क्यू लाइन पे कोई जेड पॉइंट है, तो पी जेड भी पैरेलल होगा ए पी के, क्योंकि एक ही लाइन है दोनों। ये, ये लाइन जो है ये पी जेड भी एक ही लाइन है, पी क्यू वाला लाइन ही पी जेड है, और पैरेलल का मतलब होता है इक्विडिस्टेंट इन अ प्लेन, है ना।
कोई भी लाइन, कोई भी दो लाइन को पैरेलल हम कहेंगे जब वो इक्विडिस्टेंट हो, क्या हो, एक प्लेन में ही इक्विडिस्टेंट हो, इक्विडिस्टेंट इन ए प्लेन। तो ये देखो बात क्लियरली समझ में आई। तो यानी कि ये पी क्यू लाइन अगर ए बी के पैरेलल है तो पी जेड लाइन भी क्या होगा, ए बी के पैरेलल होगा। ये भी बात समझ में आई। तो इसी से कुछ रिलेटेड आगे में कुछ कॉन्सेप्ट है जिसको इसमें बताना है, ठीक। तो देखते हैं अब इसकी proving. तो इसकी proving में क्या है कि सबसे पहले हमने कुछ कंस्ट्रक्शन करा। कंस्ट्रक्शन में क्या किया कि कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया कि लाइन सेगमेंट डी को हमने एक्सटेंड कर दिया एफ तक, और इस तरह से एक्सटेंड किया, जितना कितना एक्सटेंड किया, डी लेंथ को ही एक्सटेंड किया, यानी कि डी बराबर ई एफ। हमने ये क्या किया, कंस्ट्रक्शन से किया, यानी ई एफ लेंथ जो है ये डी के बराबर ही है, यानी डी बराबर क्या है, ई एफ। ओके, अब जरा देखो कि दो ट्रायंगल बन गए, और क्या किया, सी को एफ से जोड़ दिया, ठीक। डी बराबर क्या आ गया हमारा, ई एफ आ गया, और सी को क्या किया, एफ से जोड़ दिया, ठीक। अब हमारे पास दो ट्रायंगल मिले, एक ट्रायंगल ए डी ई मिला और दूसरा ट्रायंगल क्या मिला, सी एफ ई, ये वाला ब्लू वाला ट्रायंगल है ना। अब जरा इस दोनों ट्रायंगल में देखते हैं तो हमें कुछ मिल रहा है, कैसे इसको कॉन्ग्रुएंट करते हैं, ठीक। तो सबसे पहले तो हमें मिला डी बराबर ई एफ, ये बात तो हमें मिल गई, ठीक है। एक एंगल भी मिल गया हमें, क्या एंगल मिल गया, एंगल डी ई ए बराबर होगा एंगल सी ई एफ के, वर्टिकल अपोजिट एंगल, ये भी चीज मिल गई, ठीक है। नेक्स्ट चीज हमें क्या मिलती है कि जरा देखो कि ये डी मिड पॉइंट है तो ए डी बराबर डी बी होगा, होगा कि नहीं होगा, ये बात क्लियरली समझ में आई। तो ये एक चीज होगा, और ई मिड पॉइंट है तो ए ई बराबर क्या होगा, ई सी होगा, ये एक चीज है, यानी कि ई बराबर ए सी, एक चीज और हमें गिवन मिल गया है, ई मिड पॉइंट है तो ये बात समझ में, यानी कि तीन चीजें मिल गई हमें। क्या मिला, एक डी साइड मिला इस ट्रायंगल का, और इस ट्रायंगल का ई एफ, ये दोनों बराबर है। एक एंगल मिला हमें, ये वाला angle, angle C E F और एंगल ए ई डी इस ट्रायंगल का, यानी ये दोनों भी बराबर है। और तीसरा चीज क्या मिला, ये साइड मिला इस साइड के बराबर, यानी ए ई बराबर क्या मिला, ए सी मिला, यानी ये साइड, यानी ट्रायंगल किस चीज से कॉन्ग्रुएंट हो गया, एस ए एस से, ये ट्रायंगल हमारा एस ए एस से कॉन्ग्रुएंट हो गया, ठीक, ठीक है। अब जब ट्रायंगल एस ए एस से कॉन्ग्रुएंट हो गया तो C F E, angle C F E, C F E ये वाला एंगल जो होगा वो किसके बराबर होगा? इस वाले एंगल के, ए डी ई के, इस वाले एंगल के। क्यों? सीपीसीटी से, क्योंकि ए ई साइड जो है बराबर है किसके? इसी साइड के। तो इस साइड के सामने वाला ये एंगल और इस साइड के सामने वाला, इसी साइड के सामने वाला एंगल एफ, ये दोनों क्या होगा? बराबर होगा। तो देखो मैंने यहाँ लिखा है कि एंगल सी एफ ई बराबर है किससे? ए डी ई के सी पी सी टी से। उसके बाद एक और एंगल बराबर होगा, ये ग्रीन वाला जो एंगल दिख रहा है, क्योंकि E C E F side और डी ई साइड दोनों बराबर है, तो D F, D E side के सामने वाला एंगल ए और ई एफ साइड के सामने वाला एंगल सी, ये दोनों भी बराबर होगा। तो देखो मैंने यहाँ पे भी लिखा है इसको भी, ये वाला एंगल है ना, एफ सी ई और डी ए ई, ये वाला एंगल, ठीक। उसके बाद ये देखो, ये दोनों वर्टिकल अपोजिट एंगल्स हैं, ये भी दोनों बराबर हैं, तो इसके सामने वाला साइड ये बराबर होगा इसके सामने वाला साइड इसके, यानी कि ए डी बराबर क्या मिल गया? सी एफ। ए डी बराबर हमें क्या मिल जाएगा? सी एफ, ये भी हमें सी पी सी टी से मिल जाएगा। ए डी बराबर सी एफ, ए डी बराबर सी एफ, ठीक। अब जरा देखो कि ये एंगल इस एंगल के बराबर है, ये एंगल इस एंगल के बराबर है, ये तो ये दोनों कैसे एंगल्स हैं? अल्टरनेट एंगल है। तो अल्टरनेट एंगल रहता है, इसका मतलब क्या है, हो जाएगा कि सी एफ जो होगा ये पैरेलल हो जाएगा किसके? ए बी के। C F parallel to A B. अच्छा, सी एफ पैरेलल है ए बी के, तो C F parallel B D के भी हो जाएगा। ये बात क्लियरली समझ में आई। अगर सी एफ ए बी के पैरेलल है तो सी एफ किसके पैरेलल होगा? बी डी के भी हो जाएगा। ठीक, एक चीज तो हो गया। सी एफ बराबर है किसके? ए डी के। सी एफ बराबर है किसके? ए डी के। अभी हमने वर्टिकल अपोजिट एंगल के सामने वाला सीपीसीटी से प्रूफ किया ये वाला चीज, सी एफ बराबर ए डी के, और ए डी बराबर है किसके? बी डी के। क्यों? क्योंकि मिड पॉइंट है, तो ए डी बराबर है किसके? बी डी के। तो सी एफ क्या बी डी के बराबर नहीं हो जाएगा? हो जाएगा बिल्कुल। तो सी एफ बराबर क्या हो जाएगा? बी डी के। यानी कि ये सी एफ जो है ये हमने प्रूव कर दिया कि ये बराबर है किसके? बी डी के। ओके, यानी एक ही साइड को हमने पैरेलल भी प्रूव कर दिया और एक ही साइड को हमने क्या प्रूव कर दिया? इक्वल भी प्रूव कर दिया। तो जब भी किसी भी quadrilateral का किसी भी एक साइड को पैरेलल प्रूव कर दे और उसी साइड को इक्वल भी प्रूव कर दे तो वो quadrilateral क्या हो जाता है? पैरेललोग्राम हो जाता है। अब जब पैरेललोग्राम अगर ये quadrilateral यानी कि B C F D बी सी एफ डी क्या हो जाएगा? पैरेललोग्राम हो जाएगा, या बी डी एफ सी, कुछ भी नाम बोल दो, बी डी एफ सी क्या हो जाएगा? पैरेललोग्राम हो जाएगा। यानी पैरेललोग्राम हो जाएगा, इसका मतलब है कि पैरेललोग्राम के सारे कंडीशंस को फॉलो करेगा, अपोजिट एंगल्स बराबर हो जाएंगे, अपोजिट साइड्स पैरेलल हो जाएंगे। यानी कि देखो ये डी एफ भी पैरेलल हो जाएगा बी सी के, यानी कि डी एफ अगर बी सी के पैरेलल है तो डी ई भी पैरेलल होगा बी सी के, डी ई भी पैरेलल होगा किसके? बी सी के। ये बात क्लियरली समझ में आई, कहीं कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, और डी ई क्या है? One by two B C हो जाएगा। कैसे हो जाएगा one by two B C? कि देखो डी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, डी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, डी जो है वो ई एफ के बराबर है, और डी एफ, ये पूरा डी एफ, डी एफ बराबर क्या लिख सकते हैं, डी प्लस ई एफ, ये लिख सकते हैं। और डी, डी किसके बराबर है? ई एफ के बराबर है। तो हम लोग डी को one by two D F लिख सकते हैं, डी को one by two D F लिख सकते हैं। और चूंकि बी डी एफ सी एक पैरेललोग्राम है तो डी एफ बराबर बी सी भी होगा, यानी कि ये डी एफ बराबर बी सी भी होगा, यानी कि डी ई बराबर क्या हो जाएगा, one by two, one by two B C, ये प्रूव हो जाएगा। बात के लिए क्लियरली समझ में आई। ये Midpoint theorem है, अच्छे से समझना, सब कुछ लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो तुम लोग अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओगे यहाँ पे तो चीज़ों को समझ जाओगे, ठीक। अब जरा हम लोग देखते हैं, ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियरली अच्छे से समझ लेना, क्योंकि Midpoint theorem बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। और इसका कन्वर्स भी पूछा जाता है डायरेक्ट, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को जरूर बनाना है, तो कन्वर्स हम लोग अगले वीडियो में proving करेंगे। Okay, thank you all of you.